हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। सो ये दोस्तों ब्रांड न्यू होंडा की hornet 2.0 जो कि नया मॉडल है और इंडियन मार्केट में से अभी अभी लाया गया है। मैंने दोस्तों इसका एक नॉर्मल जो ग्रे एंड ब्लैक कलर का जो कलर ऑप्शन आता है उसका मैंने पहले आप लोगों के लिए रिव्यू लाया है, बट आप लोग कमेंट कर रहे थे कि समीर भाई इसका जो नया ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन आया है इसका भी रिव्यू लेकर आओ। सो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए नया वाला कलर ऑप्शन का रिव्यू लेकर आया हूँ। इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक के बारे में कंप्लीट बात करेंगे, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मतलब आपकी आज की जो वीडियो है दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, डिटेल्स में आपको मैं सारी चीज़ें बताऊँगा। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब ऑब्वियसली बात है यार, अगर हम कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि भाई हमारे पास पैसा कितना है। जितना हमारे पास बजट होता है, जितना हमारे पास पैसा होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। अगर दोस्तों इसके प्राइस के बारे में बात कर ले तो ये बाइक हमारे यहाँ ex showroom price around one lakh forty thousand, एक लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बाकी जो On Road price है फिलहाल मैं यहाँ पे मेंशन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जो On Road price होता है भाई वो हर एक स्टेट एंड सिटी में अलग होता है। तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि एक बार अपने नियरेस्ट शोरूम में जाइए और जाकर विजिट करके इस बाइक का प्राइस On Road वाला जान लीजिए। चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक के बारे में। सबसे पहले दोस्तों इस बाइक के फ्रंट में आते हैं, फ्रंट प्रोफाइल देखते हैं कैसा है इसका। तो मैंने चाबी ऑन कर दी है, तो फ्रंट से आप देख पा रहे हैं कुछ इस टाइप का जो लुक है वो आपको hornet का देखने को मिल जाता है। दोस्तों मेन लाइट में बाइक में आपको हेलोजन लाइट देखने को, सॉरी यार, मेन लाइट में बाइक में आपको एलईडी डीआरएल लाइट देखने को मिलती है सबसे पहले, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। One and two LED DRL light है। उसके बाद दोस्तों बात कर लें इस बाइक के मेन लाइट के बारे में, तो आपको बता दूं इस बाइक में आपको डुअल एलईडी जो लाइट है वो आपको बाइक में मिल जाता है। अब मैं डुअल एलईडी क्यों बोल रहा हूँ, इस बाइक में आपको दो लाइट मिलेगी, एक है दोस्तों लो बीम और एक है हाई बीम। लेकिन जब तक बाइक ऑन नहीं करेंगे तब तक लाइट ऑन नहीं होगी, तो मैं इसे ऑन कर देता हूँ, यू कैन सी. तो ऑन करने के बाद आप देख पा रहे हैं बाइक में आपको दोनों लाइट इसकी जल रही है, एक लो बीम और एक हाई बीम मार के भी दिखाता हूँ, यू कैन सी. ठीक है, तो ये लो बीम और हाई बीम आपको बाइक में मिल जाती है। जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो भी आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बात कर लें इसके फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, दोस्तों फ्रंट में आपको बाइक में जो सस्पेंशन मिलेंगे वो सोआ के गोल्डन कलर की यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन आपको बाइक में मिलता है। यानी कि कंपनी ने काफ़ी अच्छे जो सस्पेंशन है बाइक में यूज़ किए है एंड सस्पेंशन क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। सबसे अच्छी चीज़ इसके जो सस्पेंशन है वो सोआ के सस्पेंशन है। सोआ जो ब्रांड है वो काफ़ी प्रीमियम ब्रांड माना जाता है सस्पेंशन कंपनी में, तो सस्पेंशन क्वालिटी काफ़ी सुपर मिल रही है। फ्रंट में आपको बाइक में वन वन जीरो सेवेंटी के टायर साइज आते हैं जो कि एम आर एफ के टायर है। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, अब दोस्तों ब्रेकिंग के बारे में बता दूं, स्पेशल फीचर में बाइक में आपको single channel antilock braking system देखने को मिलता है। लेकिन I think Honda वालों को इसमें डुअल चैनल एबीएस अब दे देना था, क्योंकि इंडियन मार्केट में उसी का चलन ज़्यादा है यार, मतलब इस सीसी के हिसाब से दे देना चाहिए। ठीक है, डुअल चैनल एबीएस है। प्लेट साइज़ के बारे में बात करें तो फ्रंट में आपको बाइक में टू सेवेंटी सिक्स, दो सौ छिहत्तर एम एम की जो प्लेट साइज़ है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं अब इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। देखिए आपको पता है hornet पहले भी आती थी बट वो 160 सीसी वाली थी। ये जो hornet है दोस्तों वो एक सौ चौरासी सीसी वाला इंजन कंपनी ऑफर करती है। अगर बात करें इसके इंजन टाइप के बारे में, इस बाइक में दोस्तों 184.40 सीसी का four stroke SI single cylinder जो इंजन है वहाँ पे कंपनी ने इस बाइक में ऑफर किया है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये बाइक मैक्सिमम पावर में 17 पीएस के आसपास की पावर जनरेट करती है एंड 15.9 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। मतलब बाइक में आपको पावर एंड जो टॉर्क है दोस्तों वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। इस बाइक में आपको बता दूं फ्यूल सिस्टम में एफआई मिलता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। कूलिंग सिस्टम में बाइक में आपको जो लिक्विड कूल इंजन है, सॉरी यार, कूलिंग सिस्टम में बाइक में आपको एयर कूलिंग इंजन मिलेगा। वन नंबर ऑफ सिलेंडर में कंपनी ने इसे डिज़ाइन किया गया है। बाइक में आपको पाँच गियर मिलते हैं, साथ में इसमें आपको जो स्लीपर क्लच है वो भी कंपनी ने ऑफर किया है। स्लीपर क्लच दे दिए वो अच्छा किया है। तो ये था इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। जैसे आपने देखा काफ़ी अच्छा इंजन है और इंजन का लुक उस साइड से कुछ ऐसा है और इस साइड से आपको कुछ इस टाइप का जो लुक है आपको इंजन का देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों ये बाइक माइलेज में मिनिमम आपको फोर्टी फोर फोर्टी फाइव के आसपास का माइलेज इसलिए ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग दस सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड इसकी वन थर्टी से one thirty five kilometre per hour के आसपास की मिलेगी। चलिए अब चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले आप इसकी टेल लाइट देखिए, यहाँ पे आपको बाइक में एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। रियर में टर्न सिग्नल लैम्प भी आपको एलईडी मिलेंगे। साथ में रियर में बाइक में आपको वन फोर्टी सेवेंटी के टायर मिलते हैं। रियर में बाइक में दो सौ बीस एम एम की डिस्प्ले मिलती है, काफ़ी अच्छी है। रियर में बाइक में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेंगे। ये बाइक का एग्जॉस्ट है और मैं इसे ऑन करके आपको इसका एग्जॉस्ट नोट भी देता हूँ।
तो एग्जॉस्ट भी इसका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा साउंड करता है। उसके बाद आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे आपको सीट में बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिलती है। कंपनी ने दो सीट दी है, वन एंड टू, जिसे हम स्प्लिट कह स्प्लिट कहते हैं। सिंगल सीट का मतलब होता है कि सिंगल सीट होती है, बट इसमें आपको स्प्लिट सीट मिल जाएगा। यहाँ पे आपको hornet की बैचिंग मिलती है, यहाँ पे आपको E20 की बैचिंग भी मिलेगी। चलिए बात करते हैं स्पीडोमीटर के बारे में। सबसे पहले आप की देख लीजिए, कुछ इस टाइप का की आपको बाइक में मिल रहा है, you can see, ठीक है, जिसमें आपको एक छोटी सी होंडा की ब्रांडिंग मिल रही है। स्पीडोमीटर में दोस्तों बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलता है, बट यार पर्सनली मैं बताऊँ तो एसपी का मीटर ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी फीचर इसमें टेकोमीटर है, जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं, ये आपका स्पीडोमीटर है, ये ट्रिप वन है, trip two, trip B, battery voltage, यहाँ पे क्लॉक सॉरी वो है फ्यूल क्लॉक है, फ्यूल इंडिकेटर है, गियर इंडिकेटर भी आपको मिलेगा। सिस्टम में this is pass switch, low beam high beam, turn signal lamp on, engine kill switch, hazard का स्विच और एक सेल्फ का स्विच आपको बाइक में मिल जाता है। सो ये था दोस्तों this is brand new Honda की hornet 2.0 का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता रहे दोस्तों आप लोगों को ये बाइक कैसी लगी। पर्सनली मुझे तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।